अभिनाश एक विवाद और भी कल से बना हुआ था जब से शिवलिंग को संदक्षित करने को या उस स्थान को संदक्षित करने का आदेश सिविल कोट वारानसी ने दिया था तब से बार-बारी दलील दी जा रही थी कि वो शिवलिंग नहीं है फवारा है लेकिन सुप्रीम क कर दिया है कि वो जो जगह है उससे संदक्षित किया जाए डियम की जिम्मधारी होगी और जो वजू खाना है उससे शिव्ट भी किया जा सकता है इसको लेकर भी सुप्रीम कोर्ट ने इस परस्ट निर्देश दे दिये हैं इसमें भी अब कोई कंफ्यूजन बचा नहीं है जी बिल्कुल अगर बात कहें तो वरार्सी के जिला अधिकारी को यह इस पश्ट निर्देश दिया गया है कि अगर सिवलिंग वहाँ पे है तो उसकी पूरी तरीके से रक्षा वरार्सी के जिला प्रशासन यानि कि वरार्सी के जिला अधिकारी करें किसी भी तरीके से उस पे कोई भी साक्ष पे आज नहीं आने चाहिए और साती ये भी आदेश दिया है कि नमाज भी नहीं रुकने चाहिए जो नमाज को लेकर के तमाम सरे जो मुस्लिम पक्षकार है वो अपनी ओर से चाहिए वरार्सी की जिला अदालत हो या फिर अगर बात करें तो सुप्रीम को कि वह सयोग लें उसमें तो यह स्पस्ट कर दिया गया है कि नमाज भी होती रहेगी और जो सीविलिंग मिलने की बात आई है तो उस सीविलिंग को अगर मिले है तो उसकी पूरी तरीके से जो जाच है जो सुरक्षा है वारांसी सिविल कोट ने जिस तरीके की डारेक्शन दिये थे वैसे ही डारेक्शन सुप्रीम कोट के भी है यानि की पूरी प्रक्रिया जो सीविल कोट में चल रही थी सुप्रीम कोट उस से संतुश्ट है क्योंकि वारांसी सीविल कोट ने भी कल का था की DGP, Police Commissioner इसके अलावा जो की करेंगे और जो मुख्य सचिव हैं वो इस पूरे मामले का सुपरिविजन करेंगे और कुछ वैसे ही बातें सुप्रीम कोर्ट की निर्देश में भी नजर आ रही है कि वागर जोरुत पड़े तो वहाँ पर सुरक्षा सुनिश्चित करेंगे चाहिद यही वज़ा है कि वह भी मामले में तुरित कारवाही करें और पूरा निप्टारा करें अलग के अगर बात करें तो मुस्लिम पक्ष की ओर सी यह बात हो जैफा एमदी ने जरूर कही है कि उनको नहीं सुना जा रहा है। बात करें तो साब तोर पे क्योंकि अभी पूरी तरीके से सुप्रीम कोर्ट की जो प्रोसीडिंग है वो खत्म नहीं हुई है। अब 19 तारीकों इसमें विस्त्रीत तोर पे दलिल रखी जाएगी जिसमें उत्तरपरदिस सरकार का पक्ष भी काफी महत्तपूर्ण होगा। रोक लगाए गया है तो सुप्रिम कोट ने पूचा फिर अन्य विश्थाएं क्या है क्या कुछ है तभी अगर बात Suchy General अन के पास अभी प्रिस्थितियों की जानकारी नहीं है वो आज उत्रप्रदेश सरकार से तमाम सारी प्रिस्तियों की जानकरी लेके कल अपनी बाते सुप्रिम कोर्ट के समक्ष रख सकते हैं इसलिए याजा सुप्रिम कोर्ट से उन्हें निवेधन किया था कि कल उन्हें अपनी बात रखने का उर्त्रप्रदेस सरकार का पक्ष रखने का वक्त दिया जाए जिसके तबीया ठीक नहीं थी इस वज़े से वो आज कोट के समक्ष पेश नहीं हो सके और ये बाद सॉलिसिटर जनलल तुशार मेता ने सुप्रिम कोट को बताई जिसके बाद सुप्रिम कोट में कहा कि उस बात को समझते हैं और इस बाल इसलिए 19 तारीक कर रहे हैं जहांपे अगर कर बात करें तो गुरुवार को इस पूरे मामले की सुप्रिम कोट करेगा हिंदू पक्ष को भी सुनेगा मुस्लिम पक्ष को भी सुनेगा और उत्तरप्रदेश सरकार को भी नहीं सुने गया तीनों पक्ष को सुनने के बाद फिर जो आदेश होगा वो दिया जाएगा ले और से कुछ चीजे तैय करें जिससे कि वरार्सी की जिला अदालत है जहाँ पी तमाम सरी सुनवाई चल रही है वहाँ से तमाम सरी जो प्रक्रिया है वो ठीक तरीके से हो सके वहाँ पे तुरित जो है प्रक्रिया हो सके इसको लेकर कि वो कुछ डारेक्शन दे सकता है लेकिन ये सब कुछ तैय होगा जब परसो सुनवाई होगी तो सुप्रीम कोट ने का है कि वजू की वज़े से शिवलिंग को नुकसान न पहुचे लोगों को नमास पढ़ने से नहीं रोका जाए ये निर्देश दिया है सिवलिंग को शिवलिंग के दावे वाली जगा को सुरक्षित रखा जाए ये भी सुप्रीम कोट ने निर्देश दिया है सभी पक्षों को नोटिस जारी कर रहे हैं वजू खाने वाली जगा को संरक्षित किया जाए क्योंकि वहाँ शिवलिंग मिलन और क्या इस पूरे मामले को लेकर अपडेट है। उसकील उजैफा एहमदी की ओर से इस पर सुप्रिम कोर्ट ने इंकार कर दिया। में कोई अविवस्था नो ने पाए। ये सुप्रिम कोर्ट अपनी ओर से आज साथ डिरेक्शन दे दिया। तीसरी बात अगर बात के तो सुप्रिम कोर्ट ने जो सबसे बड़ी बात कही है वो ये कहा है कि जिस स्थान पर सिवलिंग मिला है वहां कि सुरक्षा सुनिश्चित करें अब और आरसी के जिलादिकारी। तो यह अपने चाहिए तो यह अपने चाहिए।